तकिए के नीचे Hanuman chalisa रखते ही मिलेंगे ये सात फायदे। नंबर एक, अगर आप अपने डर, भयावह सपने, विचलित मन से परेशान हैं तो आपकी hanumanji की पूजा सबसे ज़्यादा फलीभूत होगी। इतना ही नहीं, कई और दिक्कतें केवल तकिए के नीचे Hanuman chalisa को रखते ही दूर हो सकती हैं। नंबर दो, अगर आप बेहद तनाव या दुख से गुजर रहे हैं और आपको नींद नहीं आती तो आपको रोज़ सोने से पहले Hanuman chalisa का पाठ करना चाहिए और अपने तकिए के नीचे चालीसा को रखना इन समस्याओं से मुक्त कर देगा। नंबर तीन, अगर आपका मन किसी बात को लेकर विचलित है तो Hanuman chalisa का पाठ करने के बाद इसे तकिए के नीचे रख लें। रोज ऐसा करने से आपका मन शांत हो जाएगा। नंबर चार, अगर आपको नींद नहीं आती या नींद में बेचैनी रहती है तो आपको अपने तकिए के नीचे Hanuman chalisa ज़रूर रखना चाहिए। नंबर पाँच, अगर आपके दिमाग में हमेशा नकारात्मकता रहती है तो आपको रोज़ Hanuman chalisa पढ़ना चाहिए और सोते समय इसे तकिए के नीचे रखना चाहिए। कुछ ही दिनों में दिल दिमाग सकारात्मकता से भर जाएगा। नंबर छः, बुरे सपने रोज़ आपकी नींद खराब करते हैं तो सोते समय बुरे सपने आते हैं तो अपने तकिए के नीचे Hanuman chalisa रखकर सो जाएं। नंबर सात, यह आपको आपके मानसिक और शारीरिक कष्टों से छुटकारा देगा। यह नकारात्मक विचारों को दूर करके आपको आशा और सकारात्मकता देगा। नंबर आठ, बस एक बात का हमेशा ध्यान रहे, Hanuman chalisa रखने से पहले बिस्तर को साफ करें और धुले चादर तकिए का प्रयोग करें और सोने से पहले हाथ पैर धोकर धुले वस्त्र पहनकर ही Hanuman chalisa को तकिए के नीचे रखें। आइए अब जानते हैं Hanuman chalisa का पाठ करने के लाभ। hanumanji को अष्ट सिद्धि और नवनिधि का दाता माना जाता है। मान्यता है कि जो व्यक्ति नियमित रूप से Hanuman chalisa का पाठ करता है उसकी हर मनोकामना hanumanji पूरी करते हैं, चाहे वह धन संबंधी इच्छा ही क्यों न हो। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार यदि आपके मन में किसी प्रकार का भय है तो रात को सोने से पहले Hanuman chalisa का पाठ करें। Hanuman chalisa का एक दोहा है, भूत पिशाच निकट नहीं आवे, महावीर जब नाम सुनावे। इस दोहे के अनुसार जो व्यक्ति नियमित रूप से Hanuman chalisa का पाठ करता है उसके आसपास भूत पिशाच और दूसरी नकारात्मक शक्तियां नहीं आती हैं।
इसके अलावा यदि आप मानसिक या अशांति से परेशान हैं या आपको नींद नहीं आ रही है तो Hanuman chalisa का पाठ मानसिक शांति देता है। साथ ही इसका पाठ जीवन में उन्नति दिलाता है। छात्रों को नियमित रूप से Hanuman chalisa का पाठ करना चाहिए। कहा जाता है कि छात्रों को Hanuman chalisa का पाठ करने से स्मरण शक्ति बढ़ती है और शिक्षा के क्षेत्र में कामयाबी मिलती है। Hanuman chalisa के अनुसार विद्यावान गुणी अति चातुर, राम काज करिबे को आतुर, यानी hanumanji स्वयं बुद्धि, गुणी और चतुर हैं, इसलिए छात्रों को इसका पाठ अवश्य करना चाहिए। तो ये थी Hanuman chalisa की कुछ विशेषताएं। Bajrangbali की कृपा हम सब पर बनी रहे। Thanks for watching.